तो हेलो एविवन कैसे आप लोग मेर नाम प्रियांशु गुपता है वेलकम टू प्यांशु व्लॉक्स यूटीब चैनल तो आज मैं आपको डिफ्रेंट लग रहा हूं न आपको पता ही हेर कट मैं ने खुदी किया है ट्रिम्मर से मुझे पता ही था कि भाई हो जाएगा फ काम चला हुए है लॉक्डाउन है उसकी वजह से मैं बोर हो रहा था कल दिलप्रीत का बड़े है तो व्लॉग भी बनाऊंगा चाहे मेरे नाइट शेफ्ट मैं उसके बड़े पर जाओंगा बहुत टाइम हो गया उसे मिले दो साल हो गया उसने मुझे पिक अप किया था था है कि 5.5 बैंट्स है मेरे एक मॉडिल में कि कौन सा कॉलिज बैटर रहेगा आपको मैं एक लॉजिकल बात बताता हूं लॉजिकल बात इन दा सेंस सबसे पहली चीज में आपको बताता हूं कि कभी भी अपनी जिंदेगी में कॉम्प्रोमाइस मत करता हूं बहुत सारे बच होगा मुझे मैसेज आता है कि मेरे मॉडियूल में 5.5 बैंट्स हैं एक में बाकी में बढ़िया बैंड है 6 बैंड है कौन सा कॉलिज बैटर रहेगा जब मैं उन्हें कहता हूं ना दुबारा एक्जाम दे दो अच्छी ऑपरचूनिटी मिलेगी वो कहते नहीं यार हमने कै परचूनिटी होती है न वो बहुत कम होजाती है मेरे कहने का मतलब है कि कॉलेज को चूज करने की अपरचूनिटी.'s अगर आपके अच्छे बैंड है7 बैंड है तो आपके पास बहुत सारी अपरचूनिटीज होंगी कि आप कॉन सा क्यूंत कर सकते हो college अगर आपके 5.5 ब unacceptable है तो मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा कि अगर आपके 5.5 बैंट्स आते हैं ठीक है मान लो आगे तो दुबारा एक्जाम दो मेरे नहीं आए है मेरा एक बार में clear हो गया well and good है अगर नहीं clear होता मैं दुबारा एक्जाम देता क्यों क्योंकि मुझे पता है मैं अपनी opportunities कम नहीं करना चाहता अच्छे बैंट्स आएंगे तो आगे जाके भी आपको आल्स का एक्जाम देना है पी यार के लिए यहां पे आओगे Express Entry में जब फाइल लगाओगे आपको पी यार का एक्जाम देन ओके ओके बैंड आजाए बस वीजा लग जाए बस बात खतम लेकिन कहानी यहां पे खतम नहीं होती है आपको यह चीज दुबारा फेस करनी पड़ेगी यहां पे आके दुबारा आइल्स देनी पड़ेगी तो इस बैटर ना कि पहले ही प्रिपेर करके आओ कि हाँ 5.5 बै सारे बच्चे कर लेते हैं तो मैं उनको उनको देखके यही बताता हूं कि अपनी जो उपर्चुनिटी से ना उनके साथ भेदभाव ना करो उनका गला ना घुटू यार जिन्दिगी में काम्याब होने के लिए हमें महनत करनी पड़ती है ठीक है चीटी के सामने आप एग से जाने की कोशिश करेगी वह रुकेगी नहीं एक ठीक है अगर आपको एक जगा से दूसरे जगा जाना है फॉर एक्जमपल आपने अपने नानी के या जाना है आपके नानी का घर है सो किलो मिटर दूर अगर वहां पर बस सर्विस नहीं है फिर क्या करोगे राइड होगे तो फिर कोगे कि मुझे लिफ्ट दे दो किसी भी तरह दे दो आपने जाने आपका दिमाग काम करता है ना कि इतनी मुश्किल है तब भी जाने है जिन्दगी में जब रुकावटे आती है फिर क्यों आप मतलब सैड हो जाते हो जिन्दगी में अगर एक रुकावट एक वायट दाती आप उसको लेकर बैठ जाते हो 555 बैंट है तो लेकर बैठ गए 5.5 बैंट बरस अब इसी में college चूझ करेंगे इसी में क्या फाइदा है अपने आपको शिरिंग करते रहोगे हर एक बार फिर आपको यह आदित पढ़ियाएगी इधर भी आप कॉम्प्रोमाइज करते रहोगे चलो 14 डॉलर में जॉब कर लेते इस नॉट अप्शन दिमाग से जितना पूछोगे उतना ही बताएगा ना दिमाग से पूछोगे कि हा मैंने इधर से उस लोकेशन पर जाने है तो वो शिरिनगर का रस्ता तो नहीं बताने वाला चीक है तो दिमाग को काम पर लगाओ और दिमाग से पूछो कि मैं आठ सकता हूं नहीं ले सकता को कैसे में रिप्लेस करो कि मैं कंसिस्टेंट क्यों हूं क्योंकि मेरा गोल है कि मैंने यूट्यूब पर कुछ करना है और आप लोगों की हेल्प करनी है मैं इसलिए कंसिस्टेंट हूं जो मर्ची आए आंधी है तुफान है घर के अंदर बैठके बना लेता हूं जाते हुए बना लेता हुं टाइम नी मिलता लेकिन बनाता जरूर हूं क्यों क्यों कि यार मुझे पता है न मेरा डॉल है आपको भी गॉल रखने अपना कि टेंशन नहीं अपना रहना अगर वीडियो अच्छे लगी तो लाइक कर देना और लास्ट में जो अपने काम पे ध्यान देता हूं ठीक है अपने आपको टाइम दो लवियो और टेक कियर अपने ख्या रखना बाई